और अब खबर सीकर के लक्षमनगर से है जहां नाबालिक की आपरण और दुष्ट्रम के मामले में पुलिस ने कारवाई करते हुए दो लोगों को गिरफतार कर लिया है पुलिस वपधिक्षक विरेंदर कुमार जाकर ने बताया कि लक्षमनगर थाने में नाबालिक बालिक के पिता ने मामला दर्च करवाया था कि उसकी बेटी को आपरण करके ट्रक चालक और उसकी साथी ने दुष्ट्रम किया है इस मामले को लेकर परसरामपुरा निवासी सुनील कुमार और कांधला निवासी बनवारिलाल को गिरफतार कर लिया गया है जेन बड़ाईड़ा तसना तेडरोईड़ा रिसकी बड़ाईड़ा पिसना तेडरोईड़ा जाएड़ा